ठीक है। उत्तराखंड के मेरे सारे जितने युवा साथी हैं, उनकी वजह से मैं लाइव आया हूँ, क्योंकि आज देहरादून में दिन भर जिस तरह से युवा साथियों पर लाठीचार्ज हुआ और कुछ फोटोग्राफ मैंने अभी ऐसे देखे जिसमें हमारा एक छोटा भाई अपना सर पकड़े हुए है, उसका सर फटा हुआ है और समझ में नहीं आ रहा है कि हमारे युवा साथी करें तो क्या करें। तो सोचा कि कम से कम आ, उनके घावों पर कुछ मरहम तो लगाया जा सकता है, कुछ उनके पक्ष में बोलकर कुछ सरकार को जगाने का प्रयास तो किया जा सकता है। तो इस वजह से मैं लाइव आया हूं। लेकिन मैं ये भी सोच रहा हूं कि जो सीबीआई जांच की मांग हमारे युवा साथी कर रहे हैं, वो मांग तो हमने अंकिता भंडारी के लिए भी की और सीबीआई जांच की मांग लेकर हम हाईकोर्ट गए। हाईकोर्ट ने हमें मना कर दिया कि सीबीआई जांच की जरूरत नहीं है। लेकिन हमारा सवाल ये है कि जब जनता सड़कों पे है, युवा साथी सड़कों पर है और एक जनता की आवाज है कि सीबीआई जांच की जाए अंकिता भंडारी वाले मामले में, और यही बात हमारे युवा साथी भी कह रहे हैं कि जब सारी भर्तियों में घोटाले हो रहे हैं, सारे पर्चे लीक हो रहे हैं और सरकार खुद ही जो पुरानी नियुक्तियां हैं उन लोगों को, कईयों को हटा चुकी है, कई दरोगाओं को हटा चुकी है पुलिस विभाग में, तो इसका मतलब तो स्पष्ट है कि नियुक्तियों में गड़बड़ हो रही है और जितनी भी परीक्षाएं हो रही हैं उनके पेपर लीक हो जा रहे हैं, उनमें भ्रष्टाचार हो रहा है और सरकार की ही पुलिस पकड़ रही है उन लोगों को, एसआईटी पकड़ रही है और कह रही है कि गड़बड़ हो रही है। फिर क्या वजह हो सकती है कि पुष्कर सिंह धामी जी, मुख्यमंत्री जी, सीबीआई जांच के लिए तैयार नहीं है? देखिए, सीबीआई जांच के लिए तैयार आ, कोई भी नहीं होगा। कोई भी नेता, कोई भी मुख्यमंत्री इस दौरान होता वो इस जांच के लिए तैयार नहीं होता। मैं किसी पार्टी विशेष की बात भी नहीं कर रहा हूं, क्योंकि ये आप लोग सभी जानते हैं कि सरकार के जो लोग नजदीकी होते हैं वो चाहे किसी की भी सरकार हो, वो अपने लोगों को खींचतान करके गलत तरीके से उनकी नियुक्तियां सरकारी नौकरियों में करवाते हैं। ये आज से नहीं हो रहा है, ये लगभग मैं तो शुरू से ही देख रहा हूं। हमारे जमाने में भी ये होता था जब हम बहुत यंग थे, तो उस दौरान भी ये चलता था और आज भी हमारा युवा यही दिक्कत फेस कर रहा है कि वो पढ़ाई करता है, मेहनत करता है और उसके बाद जब उसके सिलेक्शन की बात होती है तो किसी मंत्री जी का, किसी नेताजी का या सत्ता के किसी नज़दीकी का, किसी अधिकारी का, चाचा, भतीजे का, किसी का भाई का, बेटे का, किसी का भी रिश्तेदार वहाँ नौकरी लग जाता है और जो हमारे मेहनती भाई होते हैं, जो बहुत मेहनत करके, पढ़ाई करके आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके राह जो है वो बंद हो जाती है, वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं जीवन में। और कम से कम सरकारी नौकरियाँ तो बहुत आसानी से नहीं मिल पाती हैं। मुकेश तिवारी जी कह रहे हैं कि धाकड़ धामी, हैंडसम धामी, वाह, बिल्कुल ये आपने बिल्कुल सही कहा। मैं ये देख रहा था कि उनको देश का सबसे स्मार्ट मुख्यमंत्री चुना गया है। आ, लेकिन क्या स्मार्ट होना, चेहरे मोहरे से स्मार्ट होना, खूबसूरत दिखाई देना, इसका कोई फर्क पड़ता है? अगर आप मुख्यमंत्री के पद पर हैं और आपकी कार्यशैली ऐसी नहीं है कि लोग आपसे संतुष्ट हो पाएँ, तो आपके चेहरे मोहरे का कोई फर्क नहीं पड़ता। आ, उसे हैंडसम नहीं कह सकते, उसे तो अगली ही कहना पड़ेगा। और अभी जो छवि धामी जी की बन के आ रही है वो बहुत अगली छवि है, वो एक भद्दी छवि है। क्योंकि देखिए, जब युवा इतने समय से आक्रोशित हैं और लगातार सीबीआई जाँच की मांग कर रहे हैं, तो क्या ये जरूरी नहीं हो जाता कि सरकार की तरफ से कोई पहल होती और युवा साथियों के साथ वार्ता होती और उनकी बात को सुना जाता? उनकी बातों को नहीं सुना जाता है, लगातार उनकी बात को नजरअंदाज किया जाता है। और जब वो धरना प्रदर्शन करते हैं, गांधी पार्क में शांतिपूर्ण ढंग से अपना आंदोलन चलाते हैं, तो रात को पुलिस अचानक जाकर उनको वहाँ से जबरन उठा लाती है, उनको घसीट के वहाँ से ले जाती है। और अगले दिन जब दूसरे युवा साथी उनके पक्ष में देहरादून में एकत्रित होते हैं तो उन पर लाठीचार्ज हो जाता है। अब वहाँ मैंने ये भी देखा कि पथराव हुआ, तो वो पथराव तो जाँच का विषय है, वो युवाओं ने किया या वो पुलिस का ही कुछ लोग थे कि उन्होंने पथराव कर दिया हो, क्योंकि पुलिस के भी कई लोग वहाँ पे बिना बैच के दिखाई दिए, उनके नाम नहीं लिखे हुए थे, वो वीडियो में हमारे पास भी आया। तो ये कह नहीं सकते कि वो लाठीचार्ज के बाद जो पथराव हुआ वो किसने किया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि इन जो ये परिस्थितियाँ पैदा हो रही हैं, इसके जिम्मेदार कौन लोग हैं? देखिए, इसकी जिम्मेदार तो सरकार ही है। सरकार हर चीज को अनसुनी कर रही है।
चाहे जोशीमठ में हमारे वहाँ पे सती जी वहाँ पे आंदोलन कर रहे हों, इंद्रेश मैखुरी जी वहाँ पे आंदोलन कर रहे हों, उनको माओवादी बताया जाता है, उनको देशद्रोही बताया जाता है। मतलब यह है कि जनता का जो भी नुमाइंदा, जो भी आप कहेंगे कि पढ़ा लिखा एक्टिव आदमी आगे आने की कोशिश करता है और वो जनता को न्याय दिलाने की कोशिश करता है उसको आतंकवादी बता दिया जाता है, उसे देशद्रोही बता दिया जाता है। और ऐसे ही हमारे युवाओं को मैं ये देख रहा था कि हमारे कुछ पत्रकार साथी तक उनको अनाप शनाप फेसबुक पे लिख रहे हैं। आ, मुझे शर्म आती है अपने ऐसे पत्रकार साथियों पर जो कि हमारे युवा साथियों के लिए अनाप शनाप फेसबुक पर लिख रहे हैं। क्या वो ये नहीं समझ पा रहे हैं कि हमारा युवा किस दौर से गुजर रहा है? लगातार भर्ती परीक्षाओं में गड़बड़ियों की जो शिकायत मिल रही है, खुलासे हो रहे हैं, उसके बाद जो उनका मनोबल टूटा है, जिनका जो 20-25 साल के हमारे युवा साथी हैं, भाई हैं, बहनें हैं, और वो पढ़ाई कर रहे हैं और उन्हें आगे अपना भविष्य नहीं दिखाई दे रहा है, तो वो अगर आक्रोशित होकर देहरादून में शांतिपूर्ण ढंग से एकत्रित होते हैं तो सरकार की ज़िम्मेदारी थी कि सरकार का कोई नुमाइंदा, कोई मंत्री उनसे जाके बात करता, उनकी बात को समझता और फिर आगे बात बढ़ती। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है और ये जो कम्युनिकेशन गैप है सरकार की तरफ़ से, इसकी वजह से ये स्थितियाँ पैदा हो रही हैं जो आज पैदा हुई। और इसी परिस्थिति की वजह से हमारे युवा साथी आज वहाँ पर किसी का सर फूटा हुआ है, किसी की टांग टूटी हुई है और उनके परिवार वाले भी दुखी हैं कि ये हमारे बच्चों के साथ क्या हो रहा है। तो इसकी ज़िम्मेदारी सरकार को लेनी पड़ेगी और मुख्यमंत्री जी को लेनी पड़ेगी कि मुख्यमंत्री जी, अगर आप वाकई हैंडसम हैं तो अपनी खूबसूरती को उन युवाओं के सामने दिखाइए ना आप। आप उन युवाओं के बीच में जाइए, उनसे बातचीत करिए, आप गांधी पार्क आइए और वहाँ पे अपनी जो आपकी शारीरिक सुंदरता है और अगर आप कुछ बेहतर बोल सकते हैं तो वहाँ पे उसका प्रदर्शन करिए और उनसे वार्तालाप करिए, उनकी बात को समझने की कोशिश करिए। क्या वो आपका केवल वोट बैंक है? क्या चुनाव के वक्त आपको उनकी ज़रूरत है और उसके बाद पाँच साल तक आपको उनकी ज़रूरत नहीं है? अगर वाकई ऐसी बात है तो मैं अपने युवा साथियों से निवेदन करूँगा कि ऐसी भ्रष्ट सरकार का बहिष्कार करें वो। और आगामी जितने चुनाव आने वाले हैं, चाहे वो लोकसभा का चुनाव है, चाहे आपके पंचायतों के त्रिस्तरीय पंचायतों के चुनाव होंगे, नगर पालिका के चुनाव होंगे, आखिरकार हम ऐसी अंधी बहरी सरकार को वोट क्यों दें, जो कि हमारी बात सुनने को ही तैयार नहीं है। अंकिता भंडारी के केस में हमने ये देखा, जोशीमठ में जो आपदा आई है उसमें हम ये देख रहे हैं कि वहाँ पे कोई सुनने को तैयार नहीं है।
और जब युवा साथी वहाँ पे देहरादून में जाके शांतिपूर्ण ढंग से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं तो उन पे आप लाठीचार्ज कर रहे हैं। तो फिर इसका मतलब तो यह है कि आपको सत्ता से हटाना पड़ेगा, यही समाधान बचता है। और क्योंकि यहाँ पे विधानसभा चुनाव तो अभी 2027 में होंगे, लेकिन अब जो लोकसभा का चुनाव है वो तो बहुत नजदीक है, और लोकसभा के चुनाव में भाजपा को सबक सिखाया जाना चाहिए। कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि मैं पत्रकार होते हुए ऐसा कैसे कह सकता हूं, लेकिन पत्रकार भी इसी समाज का एक अंग है, और जब उसे अन्याय होते हुए दिखाई देगा तो वो बोलेगा जरूर। और मैं कह रहा हूं, अपने दिल से कह रहा हूं, सच कह रहा हूं कि अगर कोई सरकार या कोई सत्ता में कोई भी बैठा हुआ है, वो अगर निरंकुश हो जाए और वो सुनने को ही तैयार नहीं हो, तो लोकतंत्र में यही व्यवस्था है, क्योंकि जनता सर्वोपरि है, वो सरकार को हटाए। और अभी ये सरकार अभी नहीं हट पाएगी तो कम से कम लोकसभा चुनाव में इनको सबक सिखाया जा सकता है। और मैं अपने सारे युवा साथियों से निवेदन करता हूं कि आप लोग, क्योंकि आप लोग युवा हैं और आपके सामने एक लंबा भविष्य है, तो आप धीरे धीरे करके उत्तराखंड की जो राजनीति है उसमें भी अपनी पकड़ बनाएं और एक साफ स्वच्छ सरकार उत्तराखंड के लोगों को दे, क्योंकि ये सरकार आप अपने ही भाइयों को देंगे, अपने ही बहनों को देंगे। और एक बेहतर जब सरकार यहाँ पे आएगी, साफ सुथरी सरकार जब यहाँ पे आएगी, तभी युवाओं का भला हो पाएगा। क्योंकि जो गड़बड़ियां भर्तियों में हो रही हैं उसमें कोई भी सरकार कम नहीं रही है, किसी की भी सरकार रही हो, आपको पता है सबने अपने रिश्तेदारों की भर्ती वहां पे विधानसभा में करवाई, सचिवालय में करवाई, अलग अलग विभागों में आपको जानकारियां मिलती रहती हैं। एजुकेशन जो आपका एजुकेशन जो विभाग है उसमें तमाम किस्म की जो नियुक्तियां हैं, चाहे वो अशासकीय की नियुक्तियां हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी की नियुक्तियां हो, सब में भाई भतीजावाद चलता है और मंत्रियों के, नेताओं के रिश्तेदार, बच्चे, भाई भतीजे वो वहां पे नौकरी लगते हैं। तो अब ये जरूरी हो जाता है कि भाइयों बहनों मेरे, छोटे भाई बहन हो आप मेरे, और मैं आपको एडवाइस करना चाहता हूं कि जो आपके अंदर ये ऊर्जा है, इस ऊर्जा को आप देहरादून जाके लाठी डंडा खा के वहां पर व्यर्थ ना गंवाइए। आप लोग एकजुट होइए, पूरे उत्तराखंड के युवा साथी एकजुट हों। और हम जो आपसे थोड़ा उम्र में ज्यादा हैं, हमसे जो भी राय आपको मिल पाएगी वो भी लीजिए, क्योंकि आप युवा तो हैं लेकिन आपको कई तरीके के अनुभव अभी नहीं है, तो हम आपको अनुभव दे सकते हैं। और उत्तराखंड में एक वैकल्पिक राजनीति की शुरुआत कीजिए और यहाँ पे जो क्षेत्रीय राजनीति खड़ी नहीं हो पा रही है, उसको खड़ी करने में एक आपका एक विशिष्ट योगदान हो सकता है। और जब आप लोगों के हाथ में ही सत्ता आएगी, तब कोई भी आपके साथ अन्याय नहीं कर सकता। जब तक यहाँ पर इस तरह की सरकार रहेंगी, भ्रष्ट सरकारें रहेंगी और भ्रष्ट नुमाइंदे जब तक शासन करते रहेंगे, तब तक ऐसा ही चलता रहेगा। मैं आपको एक एग्जाम्पल और भी देता हूँ, शायद आप में से कई लोगों को पता भी नहीं होगा। इन्हीं धामी जी की सरकार में देहरादून में एक उद्योगपति हैं विंडलाज करके, उनका एक संपत्ति का कुछ मामला था, उसमें सीबीआई जाँच की संस्तुति की गई है। मतलब एक ज़मीन का छोटा सा गड़बड़ी का जो मामला है, उसमें सीबीआई जाँच करवाते हैं। अब ये तो यही बता पाएँगे कि सीबीआई की क्या जाँच की ज़रूरत इन्हें पड़ गई, क्या वहाँ पे इनकी एसआईटी काम नहीं कर पा रही है? एक ज़मीन का विवाद या ज़मीन का घोटाला, क्या आपकी राज्य स्तर की जो पुलिस है, वो उसको सुलझा नहीं पा रही है कि आप सीबीआई को बुला रहे हैं? और जब पूरा जन सामान्य उत्तराखंड के सारे लोग कह रहे हैं, देश के सारे लोग कह रहे हैं कि अंकिता भंडारी के केस में सीबीआई जाँच करवा दीजिए, जो ये भर्ती घोटाले हो रहे हैं इसमें सीबीआई जाँच करवा दीजिए, तो इसमें आप सुनने को तैयार नहीं है। तो इसका साफ़ मतलब है कि आपके मंत्री, आपके नेता, आपके नुमाइंदे, सरकार के लोग, ब्यूरोक्रेट, ये सारे लोग इन घोटालों में, भर्ती घोटालों में संलिप्त हैं और इस वजह से सीबीआई जाँच को जो है स्वीकार नहीं किया जा रहा है। तो मेरे लाइव आने का कारण यही था कि मैं अपने युवा साथियों को थोड़ा उनका दर्द बांटना चाहता था और उनसे निवेदन करता हूँ कि जो आपके अंदर ये इतनी अपार ऊर्जा है, इसका आप सदुपयोग करिए, आप पढ़ाई करिए, आप प्राइवेट सेक्टर में भी आपको जॉब मिल सकता है, आप स्वरोजगार भी कर सकते हैं, आप उसके लिए प्रयास करिए। और सरकारी नौकरी फ़िलहाल ईमानदारी से मैं सच कहूँ तो आप अगर सरकारी नौकरी के लिए उत्तराखंड में प्रयास कर रहे हैं तो आपकी जो एनर्जी है वो वेस्ट होने वाली है। इसलिए मेरा तो सुझाव ये है कि फ़िलहाल जब तक उत्तराखंड में इस तरह की भ्रष्ट सरकार यहाँ पे है, तब तक आप जो है सरकारी नौकरी की आस छोड़ दें और अपनी ऊर्जा निजी सेक्टर में रोज़गार प्राप्ति के लिए या स्वरोजगार करने के लिए उस ऊर्जा को लगाएँ और उसके पैरेलल आप एक उत्तराखंड को एक वैकल्पिक राजनीति का एक विकल्प देने का भी प्रयास करिए, क्योंकि आप युवा हैं, समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं तो अगर आप संगठित हो गए तो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसी वजह हो सकती है कि उत्तराखंड को एक सशक्त राजनीतिक विकल्प आप लोग नहीं दे सकते। तो उस दिशा में भी सोचिए। मैं बॉबी पंवार जी से निवेदन करूँगा, जो कि बेरोजगार संघ के नेता हैं और काफ़ी बड़ी संख्या में युवा उनसे जुड़े हैं।
अगर वो चाहें तो हम लोग एक मीटिंग कर सकते हैं, जिसमें मैं जो ऐसे लोग मुझे दिखाई देते हैं समाज में, जो अपने अपने स्तर पर जगह जगह समस्याओं को उठा रहे हैं लोगों की, और लोगों को कहीं ना कहीं न्याय दिलाने का प्रयास कर रहे हैं, हम लोग मिल बैठ सकते हैं और एक हम बड़े आंदोलन को हम यहाँ पे उसकी शुरुआत कर सकते हैं उत्तराखंड में। एक बड़ा आंदोलन जो कि तरह तरह के जो अन्याय यहाँ पे हो रहे हैं युवाओं के साथ, चाहे रोज़गार को लेकर हो, चाहे अंकिता भंडारी जैसे हत्याकांड हो, चाहे जोशीमठ आपदा हो, तमाम कैसे ऐसे मामले हैं। कई जगह उत्तराखंड के लोगों की भूमि को कब्जा दिया गया है और उस भूमि को कब्जाने में भी जो सत्ताधारी लोग हैं वो शामिल हैं, उन्होंने ज़मीन कब्जा ली है और लोगों का जो ज़मीन पर उनका एक हक था कि वहाँ पे वो कृषि कर सकते थे, पशुपालन का काम कर सकते थे या कोई और काम कर सकते थे, वो हक भी छीन लिया है। तो दोस्तों, यही मौका है कि हम लोग संगठित हों, सारे युवा साथी एक मंच पे आए, जहाँ जहाँ अन्याय हो रहा है। जोशीमठ में इंद्रेश मैखुरी जी हैं, सती जी हैं, जहाँ जहाँ जो भी संघर्ष कर रहा है जनता को न्याय दिलाने के लिए, वो एक मंच पे आए, यूकेडी के लोग एक मंच पे आए, और कई लोग तो ऐसे भी हैं जो कांग्रेस और बीजेपी में हैं, लेकिन किसी मजबूरी की वजह से है, उनके अंदर छटपटाहट है और वो चाहते हैं कि अपने उत्तराखंड का कुछ भला करें। सारे लोग एक मंच पे आए और जब हम लोग एक मंच पे आ जाएँगे तो इस सरकार को हम उखाड़ फेंकेंगे, ये आप निश्चित मानिए। हम इन्हें पहले तो लोकसभा चुनाव में पटकनी देंगे और उसके बाद जो हमारे ये छोटे चुनाव नगर पालिका के होने वाले हैं या पंचायतों के चुनाव होने वाले हैं, यहाँ से इनका सफ़ाई अभियान चलेगा। और जब ये सफ़ाई अभियान चलेगा तो सत्ता का जो नशा इनको हो गया है, जब ये घर में बैठेंगे तब इनको अपनी औकात पता चलेगी कि लोकतंत्र में जनता सबसे ऊपर होती है और इनको ये अधिकार नहीं था कि ये जगह जगह इस तरह का अन्याय अन्याय हमारे युवा साथियों के साथ करें। तो ये सारी बातें हैं, कई कमेंट भी यहाँ पे आ रहे हैं। छोटी सी मांग है, बहुत सारे लोग कह रहे हैं रोज़गार भर्ती परीक्षा में पारदर्शिता चाह रहे हैं। वाकई ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, लेकिन ट्रांसपेरेंसी होगी कैसे? जब सरकार के लोग इन्वॉल्व होंगे तो ट्रांसपेरेंसी होने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तो ये हमारे लिए सबके लिए सोचनीय विषय है और मैं अपने खास तौर पे युवा साथियों से अनुरोध करता हूँ कि एक मंच पे आने का वो मन बना ले, क्योंकि बिना राजनीतिक बदलाव लाए हुए उत्तराखंड का भला नहीं होने वाला। जो फोड़ा अब फूटा है 20 साल के बाद, जो भर्तियाँ गड़बड़ियाँ हो रही हैं, ये आज से नहीं, ये 20-25 साल से पहले से ही उत्तराखंड बनने के बाद से हो रही हैं और इसके लिए सारी सरकारें जिम्मेदार हैं। और अगर आप चाहते हैं कि पारदर्शिता के साथ यहाँ पे भर्ती प्रक्रियाएँ हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि एक राजनीतिक विकल्प आप इस प्रदेश को दें। और जब आप खुद, आप लोग सत्ता में आएँगे और इस तरह के भ्रष्ट लोगों को सत्ता से बाहर करेंगे, तभी सफ़ाई अभियान जो आप चलाना चाह रहे हैं, जो सीबीआई जिसका एक माध्यम बन रहा है कि सीबीआई जाँच हो जाए। देखिए, सीबीआई जाँच अगर हो भी जाए तो देखिए सीबीआई भी केंद्र सरकार के कंट्रोल में होती है। वो किस तरह से जाँच करेगी, कितना टाइम लेगी, उसका भी कुछ पता नहीं है। लेकिन फिर भी आपकी ठीक मांग है कि कम से कम सीबीआई जाँच हो, हो जाए। अंकिता भंडारी केस में भी हम यही प्रयास कर रहे हैं कि सीबीआई जाँच हो जाए। तो लेकिन इसका जो एक पूर्णकालिक समाधान जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो यही है कि यहाँ से जो ये भ्रष्ट सरकारें हैं इनको यहाँ से हटाना होगा और अच्छे ईमानदार जनप्रतिनिधियों को सत्ता में बैठाना होगा, तभी उत्तराखंड के लोगों को न्याय मिल पाएगा। तो साथियों, फिर जुड़ेंगे और अगर आप मुझसे आगे इस बारे में चर्चा करना चाहते हैं तो आप मेरा मोबाइल नंबर भी ले लीजिए। वैसे मेरे फेसबुक में तो दिया हुआ है यहाँ पे पेज में, seven eight three zero six triple seven six seven. मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, seven eight three zero six triple seven six seven. और मैं आपको, क्योंकि आप लोग मुझे अंकिता भंडारी केस की वजह से ज़्यादा जानते हैं, तो मैं आपको ये बता दूँ कि वो लड़ाई जो है वो हम सुप्रीम कोर्ट में ले जा चुके हैं और जल्द ही उसमें जो डेवलपमेंट होगा वो भी मैं आपके सामने लेके आऊँगा। और मैं आजकल आपको कम दिखाई देता हूँगा, उसका कारण यही है कि मैं पहले फोकस अंकिता भंडारी को न्याय दिलाने की जो लड़ाई है उसी पे कर रहा हूँ। और एक मामले में अगर हमने सफलता प्राप्त कर ली तो दूसरे मामलों में भी हम लोग आगे आएँगे और मैं स्वयं व्यक्तिगत रूप से प्रयास भी करूँगा। लेकिन फ़िलहाल मेरा युवा साथियों से अनुरोध है कि आप लोग देहरादून में अंधी बहरी सरकार के सामने वहाँ पे आ, लाठी डंडों का शिकार ना हो, अपनों को अपनों को बचाएँ। अपने जो आपके भाई हैं वहाँ पे, जो आपसे सीनियर वहाँ पे पहुँचे हुए लोग हैं, वो अपने भाइयों को समझाएँ कि वहाँ पे आक्रोश प्रदर्शित करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि जो लोग सत्ता में हैं उनको सत्ता का नशा है और वो आपकी बात को बिल्कुल भी नहीं सुनेंगे। इसलिए आप संगठित होकर एक बड़ी लड़ाई के लिए तैयार होइए और उत्तराखंड को एक राजनीतिक विकल्प देने की दिशा में भी सोचिए और हम एक बड़े भाई होने के नाते इसके लिए जो भी बन पड़ेगा उसमें आपका सहयोग करेंगे और एक बेहतर उत्तराखंड को बनाएँगे। जय उत्तराखंड, जागो उत्तराखंड।